हेलो गाइस, मेरे YouTube channel MS Mahato में आप सभी का फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम पतंजलि के गिलोय प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे, जिसमें इसके सेवन करने के लाभकारी फायदों के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह पतंजलि की Giloy ghan vati, यह है पतंजलि की गिलोय स्वरस, यह है पतंजलि की Giloy Sat, यह है पतंजलि की Giloy kwath और इस तरह होते हैं गिलोय के पत्ते। तो आइए जानते हैं गिलोय के फ़ायदों के बारे में। गिलोय को अमृता भी कहते हैं। गिलोय हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाता है। बैक्टीरिया वायरस से होने वाले सर्दी खांसी बुखार को तुरंत ठीक करता है। डायबिटीज को कम करने में मददगार है। Dengue, chikungunya, swine flu, allergy, low platelets को दूर करता है। इसके अंदर कोशिकाओं को रीजनरेशन करने की क्षमता पाई जाती है। थकावट, तनाव, मोटापा कम करने में गिलोय काफ़ी मददगार है। गिलोय मसल स्ट्रेंथ को इंक्रीज करता है। गिलोय आपके मसल पेन को जल्दी ठीक करता है। जो जिम जाते हैं उनके लिए गिलोय बहुत ही फायदेमंद है। कैंसर से लड़ने में मददगार, त्वचा विकारों से, मूत्र विकारों से, यूरिक एसिड को कम करने में, भूख का कम लगना जैसे बीमारियों को जल्द दूर करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है Giloy ghan vati का डब्बा। इसे बनाने के लिए सिर्फ गिलोय का इस्तेमाल किया गया है। इसकी नेट क्वांटिटी 60 N है और MRP 100 rupees है। इसे खोलने पर यह अंदर से सील पैक होती है। इसे खरीदते वक्त ध्यान रहे कि यह खुला हुआ ना रहे। तो चलिए इसे खोलकर देखते हैं। इसे खोलने के बाद हमें कुछ इस प्रकार की गोलियां मिलती है। तो चलिए जानते हैं इसका सेवन किस प्रकार करें। 5 से 12 साल से कम उम्र के बच्चों को आधा आधा गोली दिन में 2 बार खाने से पहले या बाद गुनगुने पानी के साथ दें। 12 साल से अधिक उम्र के लोगों को एक एक गोली दिन में 2 बार गुनगुने पानी के साथ लें। 30 साल से अधिक उम्र के लोगों को 2-2 गोली दिन में 2 बार गुनगुने पानी के साथ लेनी है। Pregnant Lady या Breastfeeding Mother इसका सेवन ना करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है Giloy Juice. इसे बनाने के लिए सिर्फ गिलोय का ही इस्तेमाल किया गया है। इसकी नेट क्वांटिटी 500 ml है और MRP 90 rupees है। तो चलिए जानते हैं इसे सेवन करने का तरीका। 5 से 12 साल के बच्चों को 7 ml यानी इसके एक ढक्कन या 1.5 चम्मच और इसके दोगुने गुनगुने पानी के साथ दें।
12 साल से अधिक उम्र के लोगों को 15 ml यानी इसके 2 ढक्कन या 3 चम्मच और दोगुने गुनगुने के पानी के साथ लें। 30 साल से अधिक उम्र के लोगों को 21 ml यानी 3 ढक्कन या 4 चम्मच और दोगुने गुनगुने पानी के साथ लेनी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है Giloy Sat. इसे बनाने के लिए सिर्फ गिलोय का इस्तेमाल किया गया है। इसकी नेट क्वांटिटी 5 ग्राम है और इसकी MRP 23 rupees है। तो चलिए जानते हैं इसे सेवन करने का तरीका। 5 से 12 साल से कम उम्र के बच्चों को 1 ग्राम यानी 1 चुटकी Giloy Sat को शहद के साथ दिन में 2 या 3 बार दें। 12 साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए 2 ग्राम यानी 2 चुटकी Giloy Sat को शहद के साथ दिन में 2 या 3 बार लें। 30 साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए 3 ग्राम यानी 3 चुटकी Giloy Sat को शहद के साथ दिन में 2 या 3 बार लें। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है Giloy kwath. इसे बनाने के लिए सिर्फ गिलोय का ही इस्तेमाल किया गया है। इसकी नेट क्वांटिटी 200 ग्राम है और MRP 20 rupees है। तो चलिए जानते हैं इसे सेवन करने का तरीका। 5 से 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए 5 ग्राम यानी 1 चम्मच Giloy kwath को 2 कप पानी में उबालकर 1 कप हो जाने पर छानकर उसे थोड़ा ठंडा करके सुबह शाम इसका सेवन खाली पेट करें। अच्छे स्वाद के लिए आप इसमें थोड़ा शहद मिला सकते हैं। 12 साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए 10 ग्राम यानी 2 चम्मच Giloy kwath को 4 कप पानी में उबालकर 1 कप हो जाने पर छानकर उसे थोड़ा ठंडा करके सुबह शाम इसका सेवन खाली पेट करें। फिर भी अगर आपको गिलोय से रिलेटेड किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you guys for watching my video.
Till you come my way this season.